Hi everyone, welcome to all of you, आज के इस वीडियो में हम जनेटिक्स के multiple choice question discuss करेंगे, तो स्टार्ट करते हैं, पहला question, father of genetics was, जनेटिक्स के father, ग्रेगार जार मेंडल, ती, ग्रेगार जार मेंडल, जीजे मेंडल को अम लोग, father of genetics बोलते हैं, डार्विड ने दिया था origin of species, by means of natural selection, टीवरिस ने दिया था, mutation theory, और इन्होंने अपना experiment किया था, ओएनो थेरा लेमार की याना पे, जिसे एवनिंग, प्रीम रोज भी बोलते हैं, ती अच मॉर्गन, मॉर्गन ने दिया था, chromosomal theory of heredity, और इनका जो experiment था, वो drosophylla पे था, मॉर्गन ने अपना जो भी experiment किया था, वो drosophylla पे किया था, तो दिया था, chromosomal theory of heredity, question number first का, जो right answer है, D, father of genetics, Gregor John Mendel, अगला है, question number second, मेंडल्स, last law is, मेंडल्स का जो last law था, वो क्या था, इन्होंने तीन law दिया था, law of dominance, law of segregation, law of independent assortment, तो जो third वाला था, वो था independent assortment, तो right answer है, a, मेंडल्स का जो last law था, वो था law of independent assortment, ठीके, question number second का right answer हो गया, a, अगला है, question number third, a gene pair hides the effect of another, a gene pair hides the effect of another, the phenomena is, किस phenomena क्या बोलते हैं, तो EP stasis, ठीक है, EP stasis, a gene pair hides the effect of another, एक gene pair दूसरे के effect को अगर छुपा दे रहा है, hide कर दे रहा है, तो उसको बोलते हैं, EP stasis, ठीक है, EP stasis भी दो type का होता है, dominant और recessive, ठीक है, तो जो dominant EP stasis होता है, उसका जो ratio होता है, वो होता है, 12 is to 3 is to 1, 12 is to 3 is to 1, अगर दोनो parent हेटरोजाइगस कशन में हैं, ठीक है, और अगर one parent, यानि एक parent हेटरोजाइगस कशन में हैं, तो वो ratio हो जाएगा, 8 is to 4 is to 4, जब एक पैरेंट हेट्रोजाइगस होगा और जब दोनों पैरेंट हेट्रोजाइगस होंगे उस कंडिशन में जो रेशियो होगा वह होगा 12 इस्टू 3 इस्टू 1 ठीक है तो यह हमको याद रखना है यह पूछता है कभी-कभी म्यूटेशन क्या होता है तो इस कंडिशन को बोलते हैं होमोजाइगस जब दो आइडेंटिकल एलिल्स होते हैं जैसे है कैपिटल्टी कैपिटल्टी हो गया तो यह हूएापका होमोजाइगस कंडिशन गता है Capital T, Small T, क्या है? यह हेटरोजाइगस कंडिशन है Capital T, Capital T, Small T, Small T, यह होमोजाइगस कंडिशन है तो question number 4 का जो right answer होगा वो होजाएगा C अगला है question number 5 An allele is dominant if it is expressed in ठीक है? कोई allele dominant होगा? कब dominant होगा? तो यह उस condition में dominant होगा जब यह अपने आपको express करेगा होमोजाइगस कंडिशन में भी और हेटरोजाइगस कंडिशन में भी जैसे की garden P में जो tallness है capital T वो dominant character है और जो darkness है small t वो recessive character है तो capital T या तो होमोजाइगस कंडिशन में हो या हेटरोजाइगस कंडिशन में हो अपने आपको खरेगा ठीक है तो कैसा कर एलील हो गया यह dominant एलील ठीक है तो dominant एलील जो होते है वो अपने आपको ओमोजाइगस कंडिशन में भी present करते हैं और एटरोजाइगस कंडिशन में भी खरते हैं घन सर्फ कर अजर्य व और इंसर हो जाएगा व गर्वा सीच Candrone अप्र विक्रोज लेटिब के इंडिविजोल्स के बीच में जो में डीन होती है उसको वोलते हैं इंडरिडिंग वह बोलते हैं in accepting 26 डो limited organism उंके बीच में mating हो रहा है तो इन में में ऑलो डिफरेंट टाइप के organism है तो दो इनुंग के बीच में होती है उसको लोग हैं बोल देते हैं ठीक है question number 6 का जो right answer होगा वो हो जाएगा D question number 7 the polyteen chromosome polyteen chromosomes were discovered for the first time in ठीक है तो ये नाम है seronomas इसके larva में ठीक है ये organism है इसके larva से polyteen chromosome की discovery हुई थी किस ने किया था तो बलवियानी ने किया था 1881 में बलवियानी ने observe किया था polyteen chromosome को in 1881 में ठीक है आप किस में तो larva चिरो नॉमस ये organism है question number 7 का जो right answer है वो है D question number 8 alleles that produce independent effect in their heterogigous condition are called ठीक है जो alleles होंगे heterogigous condition में heterogigous condition में दोनों alleles अपना अपना effect सो करेंगे तो उसको बोलते है co-dominant alleles उनको क्या बोलते है co-dominant alleles यानि कोई एक दूसरे को suppress नहीं करेंगा ना तो कोई dominant होगा ना तो कोई recessy होगा तो ऐसे condition को हम लोग क्या बोलते है co-dominant alleles question number 8 का जो right answer हो जाएगा वो हो जाएगा B अगला है question number 9 how many different types of genetically different gametes will be produced by a heterogamous plant having the genotype capital A, capital A, capital B, small b, capital C, small c यह है और इसमें कितने type के different type के gametes बनेंगे तो इसका right answer है D, four four types के बनेंगे वो इस तरीके से है capital A यह बनाएगा capital B, small b के साथ और यह capital B हो गया capital C, small c फिर यह हो जाएगा capital C और small c, ठीक है यह capital C हो गया, यह small c हो गया तो इनके साथ बनाएगा यह बन जाएगा, यह four different type के gametes बनेंगे, तो question number 9 का जो right answer हो जाएगा, वो हो जाएगा T, four different type के gametes बनेंगे, अगला है question number 10 in hybridization किसके किस में capital T, small t और small t, small t तो इसमें जो progeny होगा, वो किसका ratio क्या होगा, तो capital T small t, small t, small t small t है, यह बनाएगा दो capital T, small t, और यह दोनों बनाएगा, small t और small t तो यह capital T, इसके साथ जाएगा तो capital T, small t बना फिर यह इसके साथ जाएगा तो capital T, small t बना capital T small t बना, और यह इसके साथ जाएगा, तो small t, small t फिर यह जाएगा, इसके साथ small t, small t, ठीक है, तो जो ratio राइसे बनेगा ये एक तरीकी का हो गया और ये दूसरे टाइप का हो गया को पूस्ता है कि कॉप्लीमेंटरी जीन का रेशियो क्या होता है तो complementary gene का जो ratio होता है वो 9 is to 7 होता है ठीक है और उसी तरीके से supplementary genes होते है तो supplementary genes दो होते हैं उनका जो ratio होता है 9 is to 3 is to 4 ये वाला जो ratio है 9 is to 3 is to 4 ये किसका है ये supplementary genes के है याद रखियेगा दुनों question number 11 का right answer हो गया C अगला है question number 12 when dominant and recessive alleles express itself together it is called ठीक है तो अभी हम लोगों ने इस तरीके question किया था कोई dominant और कोई recessive alleles नहीं होगा दोनों एक दूसरे को represent करेंगे independently तो उसको बोलते है co-dominance ठीक है co-dominant allele था इसमें इसके पहले वाले में और ये हो गया co-dominance जैसे blood group ठीक है human beings में जो blood group होता है IA, IB और IO ठीक है ये co-dominance हो करते हैं ठीक है IA, IBI, IE ये जो genes होते हैं blood grouping का human being में वो co-dominance हो करते हैं question number 12 का right answer हो जाएगा B अगला है question number 13 extra nuclear inheritance occurs in nucleus के अंदर जो DNA होता है उसका inheritance nuclear inheritance होता है और extra nuclear inheritance जो होता है वो chloroplast और mitochondria में होता है क्योंकि chloroplast और mitochondria में भी अपना खुद का genetic material होता है question number 13 extra nuclear inheritance किसमें होता है तो D chloroplast and mitochondria में ठीक है अगला है question number 14 after a mutation at a genetic locus the character of an organism changes due to the change in protein structure बदल जाता है ठीक है DNA से RNA बनता है DNA से RNA बनता है और RNA से protein बनता है ठीक है और यहीं express होता है DNA जो होता है वो अपने आपको protein के form में ला करके express करता है तो कोई भी change अगर DNA होगा तो वो protein के structure को क्या करेगा change कर देगा जो हमको दिखाई देगा ठीक है तो question number 14 का जो right answer होगा वो जागा B protein structure ठीक है अगला है question number 15 अनॉर्मल वोमेन whose father was colorblind is married to a normal man the sons will be ठीक है एक colorblind father है उसकी बेटी का साधी होता है एक normal man से तो उसमें आपको बताना है कि जो उसके बच्चे होंगे वो कैसे होंगे suppose करते हैं यह father है ठीक है इस father की जितनी भी बेटीया होंगी वो carrier होंगी father की जितनी भी बेटीया होंगी वो सभी क्या होगी colorblindness की carrier होंगी ठीक है ठीक है तो cross जब होगा तो यह एक condition हुआ यह दूसरा यह तीसरा और यह चोथा तो जितने भी sun होंगे यह जो होगा वो sun होगा तो यह normal sun है यह और यह colorblind होगा ठीक है यह normal होगा और यह colorblind होगा ठीक तो अगर दो बच्चे हो रहे हैं उसमें जो sun होगा एक colorblind होगा और एक normal होगा यानि कि colorblind होने का chances कितना होगा तो 50% ठीक है दो बच्चे हैं तो एक normal होगा और एक colorblind chances क्या है 50-50 है है ना तो right answer क्या हो जाएगा D 50% colorblind पादर है colorblind और उसकी जो पुत्री होगी जो daughter होगी वो carrier होगी और उस carrier daughter का साधी जब normal man से होगा तो उनके जो बच्चे होगे उनमें 50% chance होगा कि sun जो होगा 50% chance होगा कि sun colorblind होगा ठीक है question 15 क्याइट एटेंसर होगा D अगला है question 16 the genotype of a plant showing the dominant phenotype can be determined by ठीक है तो किसके थुरू तो test cross के थुरू test cross के थुरू हम लोग यह बता सकते हैं कि कोई भी dominant phenotype जो है वो hybrid है heterogigous condition में है या homogigous condition में है ठीक है test cross होता क्या है तो a test cross या जो cross होता है made between hybrid यानि F1 generation में जो आपको मिला हुआ है उसका cross जब हम लोग homogigous recessive plant से कराते हैं ठीक है F1 में जो आपको individual मिला या hybrid जो मिला उसका जब हम लोग cross कराते हैं homogigous recessive है जैसे कि capital T capital T small T small T में जब hybrid कराएंगे तो capital T small T बनेगा capital T small T बनेगा अब इसका अगर cross हम लोग करा देंगे इसके साथ recessive homogigous के साथ तो यह जो cross होगा इसको हम लोग बोलेंगे test cross इसको क्या बला जाएगा test cross ठीक है तो across made between hybrid यानि F1 generation में जो individual प्राप्थ हुआ है उसका और homogigous recessive individual के बिच में जो cross होगा वो हो जाएगा test cross ठीक है और back cross क्या होता है तो इसमें या तो इसके साथ करा जा या तो इसके साथ किसी के भी साथ करा सकते है दोनों parent में से किसी भी के साथ तो उसको बोलते है back cross ठीक है तो हमको यह पता लगाना है कि जो genotype है जो आपका individual है जो genotype है वो homo-gagous condition में है कि hetero-gagous condition में है यह पता लगाने के लिए हम लोग कौन सावला cross करेंगे तो test cross करेंगे ठीक तो question number 16 का जो right answer हो जाएगा वो हो जाएगा B अगला है 17 when two unrelated individuals or lines are crossed the performance of F1 hybrid is often superior to both parents this phenomena is called heterosis भोलते है इसको ठीक है इसको hybrid bigger भी बलते हैं hybrid bigger भी बलते हैं heterosis भोलते हैं और hybrid bigger भी बलते हैं दो individuals है A और B इनके बीच में cross कराय commitments cross करने के बाद individual C बन रहा है तो इसका जो character होगा यह इन से superior होगा इन दोनों से superior होगा यह होए इंडिवीज्ड का अपने परन से सूपिरियर होगा अचि parse ओ क्या होता है आर एनने का स्वेंसिंग फ siis फीन जो उसको कट करके नीकलने का जो प्रस्टीज्व स्वेडा चालो अध यह को बोलते है आरने स्प्लाइशींग भी अगला है है और येशन इन पोपुलेशन अराइस्ट कई एक वेरियेशन की आता है मेंटेशन के थ्रू और और री कॉम्बिनेशन के थ्रू गट्ट minder ऑगवंटेशन जर्नेटिक री इनाई का होता है और र्हौ मु जो होता है उसमें variation आता है तो question number 18 का जो right answer होगा वो हो जाएगा A अगला है question number 19 which of the following is main category of mutation ठीक है तो इसका right answer है B genetic mutation जो होता है यही main mutation होता है इन में जो भी mutation होता है वो hereditary होता है आगे के generation में pass होता है तो question number 19 जो answer है वो होगा B अगला है question number 20 phenomena of industrial mentalism ठीक है industrial melanism demonstrate ठीक है यह क्यों होता है तो यह दिखाता है या show करता है natural selection यह क्या show करता है natural selection तो question number 20 का जो right answer हो जाएगा वो हो जाएगा B industrial melanism है क्या तो industrial melanism is an adaptation where the moths living in the industrial area developed melanin ठीक है melanin pigment to match their body to the shoot covered surrounding ठीक है यानि वहाँ industrial area में जो moths होते है वो अपने body में melanin secret करके अपना color जो है वहाँ पे जो भी surrounding होता है shoot covered surrounding होता है वातावरण उसके according अपने आपको change कर लेता है ठीक है तो यह क्या है यह natural selection है यानि वहाँ पे जो condition है उस condition के recording अपने आपको ढाल लेना तो question number 20 जो है phenomenon of industrial melanism क्यों है तो natural selection due to natural selection ठीक है अगला है question number 21 अगला है question number 21 इन डाई हैबरिड क्रॉस तो डाई हैबरिड क्रॉस क्या होता है जब दो character को हम लोग consider करके a 1920 क्रॉस जब हम लोग कोई क्रॉस कराते हैं और जिसमें हम लोग क्या करते हैं दो character को consider करते हैं तो उसको बलते o एक एफ टू प्रोजेनी आफ ए यह जो दिया हुआ है गैमिट ऑकर्स इंदर रेसियो आफ हमको बताना है कि यह जो प्रोजेनी चार टाइप के बन रहे है इनका जो रेसियो होगा वो क्या होगा ठीक है तो यह आप बनाईए अपने से और इसका एंसर कमेंट में करिए अना ठीक अब वो आपके लिए है कमेंट करिए इसका एंसर क्या होगा आज के लिए इतना रहने देते हैं बागी फिर नेक्स्ट वीडियो में हम लोग कुछ और कॉस्टन लेके आएंगे अब तक के लिए थैंक्यू